देर इस्टेरेंग, गुट मॉर्निंग, अले फ्यूँ, आज के हमारा टॉपिक है जियोग्रोफी कम्पेटिशन एक्जाम सीरीज शॉर्ट क्वेस्टन आंस्टर पार्ट फोर तो पार्ट फोर में हम देखेंगे भौतिक भूगल यानि की भूग अक्रितिव इज्ञान से सम्मंधी जो अपरदन चक्र का पॉइंट है इसे सम्मंधी जो भी आपके कम्पेटिशन एक्जाम या में एक्जाम में आने वाले जो सॉर्ट क्वेस्टन आंसर है अति लगुत्तरी वा लगुत्तरी टाइप वो देखेंगे हैं तो चलिए श्टाट करते हैं अपरदन चक्र से सम्मंधी सॉर्ट क्वेस्टन आंसर जो की आपके में एक्जाम और कम्पेटिशन दोने के लिए काम आएगा तो इसका फर्स्ट क्वेस्टन है अपर्दन चक्र में आपका फर्स्ट क्वेस्टन जो मनता है वो है भोगोलिक चक्र की अधारणा कृष्णे प्रस्तूत की यानि कि आपके जो अपर्दन चक्र की अधारणा है भोगोलिक चक्र की अधारणा है वो कृष्णे प्रस्तूत की तो वो है आपके W.M. डेविस ने डेविश ने भोगोलिक चक्र की जो अधारणा है उसको कब प्रस्तूत किया यानि कि कब प्रतिपादन किया तो वो है उन्रिश जानि कि अठारा सुनिन्याम्बे इश्वी में प्रित्वी के अंतरजाद बल के द्वारा उत्थित भूकंड उत्थित भूकंड मतलब उपर उठे हुए भूकंड अंतरजाद बल द्वारा उपर उठे हुए भूकंड जब ब्राहयजाद बल द्वारा यानि कि नदी, सागर या हीमानी इसे जो अपरदन अप्छे ये सभी क्रिया होती है उन्से क्या होता है शम्तल या शम्तल प्राय मैदान में क्या हो जाता है परिवर्तित हो जाता है तब उसे क्या कहते है अपरदन चक्र कहते है यानि कि उप प्रक्रिया है इसके द्वारा समपर्ण होता है बहुर्जात बल है नदी और इसागरी देख लेते हैं इससे क्या अधत पर हैं तो भगुलिक चक्र श्रमय की वह अभधी है यानि कि वह समय जिसके अंतरगत क्या होता है एक उत्थित धुकन यानिकि उपर उठे हुए भूकन अपर्दन प्रक्रम के द्वारा अपर्दन प्रक्रम मतलब अपर्दन करने वाले जो क तो यह है आपका भौषक्रा से आश्टा है यानि के आपके ऊपर उठे हुए भूखंद निर्मित होता है तो अंतर जदाद्बल के द्वार वलन है या आपके जो पटल होता है भूपटल में परिवर्तन होता है वलन की द्वारा वो आला है आपका आंतरिक बल की द्वारा होता है इसमें पटल वीरूपड केते हैं इसको पटल वीरूपडी वीरूपड इसके द्वारा क्या होता है जो उत्थित इस्थान यानि कि उपर उड़ता है क्या होता है इस्थान उपर उड़ता है पटल वीरूपड द्वारा और जो बहिर जादबल है नदी है यही माणी है इनके द्वारब जो अपरदन क्रीय परदन क्रीया है उतिपूर उफ़ते हैं उपर उठे इस्थान मैदने हैं त概ूelा किद भुग्लक चखटर या अपरदन चक्र आपका नेस्ट Q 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 ति एक और जाता हैð उत्थित मैदान है वह क्या हो जाता है वह समानिक अपरदन चक्र scorp और यह और अपका आप्रदन. चक्रा यह तीनों क्वेशन एक है इसके आंसर भी एक है बस इसे थोड़ा अलग टाइप से पूश दिये जाते हैं तो इसे ध्यान रखेंगे फिर इसमें का आपका नेश्ट क्वेशन जो है वह है जो अपर्दन की प्रक्रिया है उस्षेश मंधित देखते हैं तो अपर्दन की वह शंपून क्रिया कलाब जैसे की चैटानों में कट छांट घीसने और चिर्ण बनने की यह सभी क्रिया जिसके द्वारा क्या होता है अशंतल धरातर यानि कि उपर खावर धरातर है उसका क्या होता है संतली करण होता है वह अतलब शंतल यानिकि मैदानी करण होता है य यानि कि जो आपकी अश्रमतल धराता है उपर नीची भाग, उसका क्या हो जाता है? समतली करण होता है, यही क्रिया क्या है आपका अनच्छादन है, फिर आपका नेश्ट क्वेश्टन बनता है इसमें, अपछे किसे कहते हैं, तो चेटानों का अपने ही इस्थान पर कमजोर जाता है, फिर आपका नेश्ट क्वेश्टन है, अपघर्षड, अपघर्षड किसे कहते हैं, जब कोई प्रक्रम, यानि कि इस रोत, नदी है, हिमानी है या पवन है, यह से भी क्या करते हैं, अपने साथ दो कंकर पत्थर या बालू बहा कर लेकर आते हैं, उन पदार्थो के संपर्क में जो आने वाले चटान है, उसका भी क्या होने लगता है, घर्षड या टूटना फूटना होनी लगता है, यह क्रिया आपको क्या कहलता है, अपघर्षड, यानि कि आपस में घर्षड होनी लगता है, जो संपर्क में आते हैं उन चटानों के साथ, यही आपक क्रिया है फिर अपका नेश्ट क्विस्ट्अं जो है वो है शन्नी घर्सर यानि कि जोattend की अपगर सड़् क्रिया है उची यहाँ पर शन्नी घर्सर कह खगया है थोड़ सब परिवरतने किसी प्रक्रम के शानत बहने वाले जो पदार्थ हैं कंकर पथ्र जो उलनी च्छानि और होते होने की कारण हो छोटे हो जाते हैं शुते रूप नमे क्लिद में हों बालु कंकळ पथर प्रह ने कि द् publi चया है, वह बारी कर्वें भीवाजित होने लगता है तो यह आपका होता है सन्नी घरसन यानि कि घरसन के बाद भी पुना घरसन होता है जिसे छोटा रूट धाराड कर लेता है यह होता है आपका सन्नी घरसन फिर आपका नेश्ट क्रेशन बनता है इसमें अपर्धन चक्र के व्यवधान ची क्या तत्पर्य है अपर्धन चक्र व्यवधान मतलब शमश्या तो जब नदी क्रमिक रूप से अपर्धन चक्र को पूरा नहीं कर पाता है यानि कि अपर्धन चक्र को अपना एक ही समय में एक ही बार में कम्प्लीट नहीं कर पाता उसमें कोई शमर्षय या वैवधान उत्पन हो जाता है तो उसे अपरदन चक्र की वैवधान कह जाता है और ये वैवधान किन-किन कारणों से उत्पन होता है तो वो है भूपटल का अवत्तलन यानि की नीचे धन से हुए भाग या उत्थान उपर उठे हुए भाग ज्वाला वह स्पव्जुन है इंशेलिबर्ग किसे कहा जाता है यह इसें परिफानी इसमें जुख च्ट्रा या राइगस्थानी छेत्र उसमें क्या होता है च्टोड चेटान अपर्दित होते और उंचे उठे ही रह जाता है जो मुलायम चटान है वो क्या हो जाता है अपरदित हो कर चला जाता है तो इसमें जो टीला उपर उठे बच जाते है कठोर चला जाता है वो ही क्या होता है आपका इंसेल बर्ग कहलाता है यानि कि आपका ये जो रेकिस्तानी सूस्क शेतर है इसमें क्या हो जाता है अपर्दन होता है तो इसमें क्या हो जाता है जो कुछ सूस्क है वो क्या है अपर्दित हो जाता है और कुछ भाग यह टीले कुरूप में बचे ही रह जाते हैं तो यही जो कठोर चटान है जो टीले कुरूप में बच जाते हैं इसे ही क्या करते हैं इ लेकिस्तान यानि कि शूस कि छेत्रे में होता है फिर आपकर Nedर एपिक नेश्ट कुएश्चन है वह हैं इंसलबर्ग का निर्माण क्षे रहता है तो इंसलबर्ग का निर्मार अपचहवा अपदन क्रिया के की दवारा होता है वा नोकल एशुट करता है तुझ में नेखु हैं तो जो कुट वही हुआ इंश्य बर्ग का जाता है रह फ़ले फह चेट के कि आ रहे हुआ हैriers 매् converted फिर आपका नेश्ट क्वेश्चन बनता है जो सूस्क चक्र की अधाड़ा है इसका प्रतिपादन किसने और कप किया तो आपके सूस्क चक्र का जो अधाड़ा है उसका प्रतिपादन 1905 में किसने किया डेविश महोदने फिर आपका नेश्ट क्वेश्चन है पेडी प्लेन से क्या आतात पर ये है तो ये पेडी प्लेन भी आपके जो इंसेल बर्ग है उसी का एक रूप है तो शेले लेखते हैं पेडी प्लेन क्या है पवन एवं पुरानी नदी पवनो ये वा पुरानी नदी पवन द्वार किसका निर्वान होता है आपके इंसेल बर के-श में presto निर्मार निरुवान तो परानी न Daten दारा जैब को ई उत्धित भूखन यानिकि उपर उठे हुए भूखन यानिकि उससे निरमित क्या होता है मैदान ईतर ततर उच उठे-उठे भूखनMSY वहां उपर उठे हुए इसमसे निर्मीत के सिन निर्मित आई नथा भूखन उपर निचे उठे हुए यहाँ वहां टीले इसका खेती हुखन तो एवं जिन्स का ढाल अधिक होता है इसका ढाल क्या है अधिक है तो यह उपर उठे हुए जो टीला है उसका ढाल है उसे क्या आकत है पेडी प्लेन कहा जाता है याने कि जो इंसल बर्ग है उसी के जो अधिक ढाल होता है उसको पेडी प्लेन कहा जाता है और यह सूसक छेत मुनार्द नाक से क्या तात्पर्य है तो ये अपके प्रतिरोधी शेल यानि कि जिसका शरण नहीं होता यानि कोई कठोर शेटान प्रतिरोधी शेल के भाग अपरदन और शेश की रूप में यहां वहां संप्रदाय मैदान के सतह पर दिखलाई देते हैं कुछ अवसेश दिखाई देते हैं यानि कि कठोर शेटान दिखाई देते हैं उसे ही क्या कहते हैं मुनार्द नाक कहा जाते है यानि कि आपका यह संप्रदाय यानि कि समतल मैदान है इसमें क्या है कुछ अरोधी यानि कि प्रतिरोधी सेल बच जाते हैं ये कठोर चटान यही आवशेश जो क्या हो जाता है आपरदन के परिनाश वरूब ये बच जाता है लाश्ट में आवशेश इसी को कहते हैं मुनादनाक आपके मुनादनाक फिर आपका नेश्ट कोशन है शमान या परदन चक्र की फिर्वान होता है घल झायन तो यह हुआ अपका व्रिधा वस्था जब नादी बहते हुए जाता है और सागर से मिलता है यानि कि उसका अंतिम शंगम होता होसुसा स्थान पर क्या हो जाता है अपना जो अश्राध है उसे नदाल कम होने के कारण तो ही आपका डेल्त 오늘도 बन जाता है, तो ये किस अवस्था में होता है, रिध्धा अवस्था में, फिर आपका नेश्ट क्वेश्चन है, अपरदन चक्र की किस अवस्था में बलुका उस्थूपों का निर्मान होता है, ये आपका यूवा अवस्था में होता है, जो बलुका उस्थूप है उसका न चक्र के किस अवस्था पर पेडिमेंड का निर्मान होता है सूस के चक्र अवस्था मतलब रेगेस्तानी जो छेत्र होता है उसमें क्या होता है तो वहां के जो चक्र है किस अवस्था में यानि कि किस इस्तर पर पेडिमेंड का निर्मान होता है तो यह है आपका प्राण हवस यह आपका इंसेल वर्ग है, इसका ढाल वाला जो छेत रही है, पेडी मिंट है, इसका निर्माद प्रोढ़ा अवस्था में होता है, यानि कि सेकेंड इस्टेज में, फिर आपका नेश्ट क्वेस्टन है, इस वीडियो में इसे समधित कोई भी डाउट हो या क्वेस्टन हो तो आप डिस्क्रेप्शन में जो वाट्सप निंक है, वहाँ से जाकर जॉइन होकर क्वेस्टन पूशकते हैं, हम उसे हल करने का प्यास करेंगे, फिर आपका नेश्ट क्वेस्टन है, मुनोज नाक का निर्माड जली अपवर्दन चक्र के किस अवस्था में होता है, तो भूश्वरूप सरचना प्रक्रम और अवस्था का प्रतिफलन है या कार्या है, यह अधार्या किस ने दी, तो W.M. डेविस ने दिया, यह आपके जो डेविस के जो अपरदन चक्र है उसमें मिल जाएगा, यह उसका जो एक कथन है या अधार्या है, यानि कि यानि कि इस्थर रूप या उचावच, सरचना प्रक्रम और अवस्था, यह तीन चीज की क्या है, प्रतिफलन है या उसका परिणाम है, यह कथन किसका है, डेविस का है, फिर सेकिन है, किस से, यानि कि किसके संप्रदाय मैदान के बदले पेड़ी प्लेन अधाना दे गई फिर आपके कठोर चटान का दिखाई देने वाला धरातल क्या कहलाता है, तो आपके कठोर चटान की जो दिखाई देने वाला धरातल है, वह हमादा कहलाता है, तो यह सभी आपकी क्वेशन कंप्लीट होगा, इससे समधित, यदि इससे समधित कोई भी डौट क्वेशन है दिमाग में तो आप वार्स्टाप ग्रूप में सेंट कीजिएगा हम उसे हल करने का प्रयास करनेगे धन्यवाद